हेलो दोस्तों स्वागत है आपका आपना YouTube Channel were OH German Marvel गृट को ver अजलो एब्रिवन, जादा देर ना करते हुए हम आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं, अज लीओ के पापा लियो को तौलिय से पौच रहे है लास्ट वीडियो में आप लोगों को दिखाने ही पाई थी कि लियो को नहाने के बाद हम लोग कैसे कैर करते हैं, लिए मैंने एक नया वीडियो बनाए है आप लोगों के लिए, I hope आप लोगों को अच्छा लगेगा, नहाने के तुरंट बाद ही उसको ड्रायर करना, ब्रॉ बहुत ही important होता है, तो आए देखते हैं लिए को नहाने के बाद हम लोग कैसे कैसे care लेते हैं, हम लोग लिए को नहाने के बाद उसके body को अच्छे से पोचते हैं, तॉलियो से, यह बहुत ही important होता है, बहुत लोग डॉग को नहाने के बाद उसको ऐसे ही छोड़ देते है बाट हम लोगों कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए डॉक के बालों के अंदर अच्छे से नहीं ड्राइ करेंगे तो डॉक के स्कीन में नमी रह जाएगी और वही से ही उनको स्कीन में प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाएगा इसलिए बहुत इंपोर्टन है डॉक के हैर और बोडी को अच्छे से ड्राइ करना आप देख पा रहे हैं लियो के पापा लियो को अच्छे से पोच रहे हैं हम पहले तॉलिय से ही अच्छे से उसको पोचते हैं तॉलिय से ही ड्राइ करते हैं बोडी के अंदर वाले पार्ट को भी अच्छे से तौलिये से पोचना बहुत ही ज़रूरी है लियो को भी अच्छा लग रहा है कितना प्यारा लग रहा है लियो के नहाने के बाद कम से कम 20 मिनिट लगता है उसको तौलिये से ड्राइ करने के लिए मैं वीडियो में इतना तो आपको नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा झाल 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 यहानोर के लियोग से लियो बहुत है लियों को बिल्कुल भी आच्छा नहीं लगता है ड्राइर से ड्राइ करना, क्पूकर साउड बिल्कुल पसंद नहीं हाता है वो बहुत इरिड twee हो जाता है, बंड उसके बॉडी को भाड़ी को सुखाने के लिए हमें ड्राइर यूज़ करना पता है हम लोग लियो को नॉर्मेल ड्रायर से ही ड्राइ कर रहे हैं, आप प्रोफेशनल ड्रायर भी यूज कर सकते हैं. ्राइ में कर सकते हैं. अब हो गया है लियो का ब्रशिंग टाइम तो लियो बेड में आ गया है वो ज्यादा टाइम एक जगा पे नहीं बैठा रहता है उसका एनर्जी कूट कूट के भड़ा पर है लियो का बैटरी कभी भी डाउन नहीं होता है जब भी जितना भी नीन में रहे एक बार खली उसको बुला जूगा लियो तो वो तुरंधी उ जरूरी होता है डाउस के लिए जो भी एकश्टा है वह महलता है निकल आता है अपको बर ईक जरह बहुत की इंपोर थेγ ocp इंपोर्टन होता है डॉक का ब्रशिंग करना और बाद में ज्यादा हैर फॉल भी नहीं होता है दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गया होगा कैसे हम लोगों को डॉक के नहाने के बाद केर करना चाहिए तो आज का वीडियो हम लोग इहीं पर ही खतम करते हैं अगर आप पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देजिए ताकि मेरे आने वाले नए नए वीडियो को आप लोग देख पाएं